Alaikum. My name is Miss Naseem. This video is presented to you on behalf of S G Grammar School. प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज की इस वीडियो में हम chapter number one class seven का डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं कि फिर आज हम क्या स्टडी करेंगे। अच्छा, आज के इस lecture में हम फ़ूड के बारे में डिस्कस करेंगे। फ़ूड किस तरीके से हमारे बॉडी में हम लोग खाते हैं और, और उसके बाद वो किस तरीके से डाइजेस्ट होता है। इस पूरे सिस्टम को कहा जाता है डाइजेस्टिव सिस्टम। आपने अपनी पिछली क्लास में पढ़ा होगा कि सिस्टम क्या होता है। सिस्टम एक इस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड वे में अरेंजमेंट होती है ऑर्गन्स की, जो कि एक स्पेशल फंक्शन परफॉर्म करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हार्ट सिस्टम की बात कर लेते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर हम बात करते हैं तो उसमें हार्ट और उससे रिलेटेड सारे ऑर्गन्स आ जाते हैं जो कि सर्कुलेटरी सिस्टम परफॉर्म करेंगे। सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या होगा, हमारी बॉडी को ब्लड ट्रांसपोर्ट होगा। इसी तरीके से डाइजेस्टिव सिस्टम है। डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट होता है हमारे माउथ से जब हम खाना खाते हैं और उसके बाद एक सारे ऑर्गन्स अपना अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं और वो खाना डाइजेस्ट होने के बाद हमारे ब्लड में ट्रांसपोर्ट होता है। तो सबसे पहले हम ये पढ़ते हैं कि हम जो खाना खाते हैं उसकी कितनी कैटेगरीज़ होती हैं। उसमें जो हम खाना खाते हैं उसकी तकरीबन तीन कैटेगरीज़ होती हैं, जिसमें हमारे पास है carbohydrates, proteins, fats, minerals and vitamins. अब सबसे पहले हम देख डिस्कस करते हैं वन बाय वन एक ईच कैटेगरी को। अच्छा, सबसे पहले है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स जैसे कि शुगर, स्टार्च, ये हमें क्या करते हैं, ये हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। ये सबसे ज़्यादा मेन ग्रुप है जो कि क्विक हमें एनर्जी प्रोवाइड करेगा। कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लेना। अगर हम कार्बोहाइड्रेट नहीं लेंगे तो हम कोई काम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे अंदर एनर्जी नहीं होगी। कार्बोहाइड्रेट की इम्पोर्टेंट सोर्स क्या है, मीन्स ये कौन कौन सी चीज़ों में मौजूद होता है। जैसे कि हम ब्रेड खाते हैं, ठीक है, रोटी खाते हैं, चावल खाते हैं, इन सब में कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। अच्छा, अब हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम क्या करता है, इन कार्बोहाइ कार्बोहाइड्रेट्स के बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स को कन्वर्ट कर देता है ग्लूकोज़ में। अब ये हम आगे पढ़ेंगे कि वो किस तरीके से इन मॉलिक्यूल्स को कन्वर्ट करता है। सेकंड ग्रुप है प्रोटीन्स का। प्रोटीन्स की इम्पोर्टेंट प्रोटीन की फूड सोर्सेज क्या हैं, मीट, ये गोश्त में मौजूद होता है, फ़िश में, अंडों में, इस तरह की सारी चीज़ों में मौजूद होता है, ठीक है। ये क्या करता है, ये हमारी बॉडी बॉडी को बिल्डिंग में मदद देता है। मीन्स कि जैसे हमारे नेल्स हैं, अगर वो ग्रो ग्रो कर रहे हैं, बड़े हो जाते हैं, बाल बड़े हो जाते हैं, तो ये किसकी वजह से होता है, प्रोटीन्स की वजह से। अगर हमें अपनी अच्छी ग्रोथ के लिए हमारी डाइट में प्रोटीन का होना बहुत ज़रूरी है।
इसके अलावा हमारा कोई भी बॉडी पार्ट डैमेज हो जाता है, जैसे हमें चोट लग जाती है, ठीक है, बाल हमारे अगर डैमेज हो रहे हैं, ख़राब हो रहे हैं, तो हमें अपनी डाइट में प्रोटीन का इजाफ़ा करना होगा ताकि उनकी ग्रोथ अच्छी हो सके। इसके बाद है मिनरल्स। मिनरल्स क्या करते हैं? मिनरल्स जो है वो जैसे एलिमेंट्स आप पढ़ेंगे अपनी क्लासेस में, एलिमेंट्स पढ़े हैं ना अपने सिक्स क्लास में, सोडियम, पोटेशियम, इस तरह से ये मिनरल्स होते हैं। ये क्या करते हैं? ये हमारी बोन और टीथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। सोडियम और पोटेशियम ये ये क्या करते हैं? ये हमारी जो नर्व्स होती हैं, नर्व के फंक्शन को बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करते हैं। इसके अलावा लेकिन इसमें एक बात का हमें ख़याल रखना होता है कि हम जब इन ऐसी डाइट लें जिसमें ये मिनरल्स मौजूद हों तो हमें वो डाइट कम लेनी है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं आलमंड बादाम की एग्ज़ाम्पल ले लेती हूँ तो वहाँ हमें उसकी एक फ़िक्स्ड क्वांटिटी, हम एक हैंडफुल खा सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं खाएंगे क्योंकि ये फिर नुकसानदेह हो जाते हैं। तो हमें कम भी नहीं लेना है इसको और ज़्यादा भी नहीं लेना है इसको। इसके बाद है विटामिन्स। अच्छा, विटामिन्स जो हैं वो फ्रूट्स वगैरह में मौजूद होते हैं, ठीक है। इसके अलावा विटामिन्स की अगली अगली क्लासेस में आप पढ़ेंगे कैटेगरीज होती हैं, जैसे विटामिन ए, बी, सी, ये अलग अलग फूड्स में मौजूद होते हैं और इन सबको लेना बहुत ज़रूरी होता है। विटामिन्स कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से मिलकर बनते हैं, ठीक है। ये भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। जैसे हमें मिनरल्स कम क्वांटिटी में लेने होते हैं, ये भी हमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं खाने होते हैं। विटामिन्स जो कि हमें तकरीबन खाने चाहिए वो 250 ग्राम्स तक तकरीबन हमें अपनी बॉडी को में लेने चाहिए, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा फ़ैट ग्रुप है। फ़ैट ग्रुप में आ, में आप देखें किस में होता है, ये बटर वगैरह में, इस तरह की चीज़ों में होता है। ये कार्बोहाइड्रेट से हमें डबल एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। अगर हम हेल्दी डाइट की बात करें तो हमें इन सब चीज़ों को एक फ़िक्स पोर्शन में लेना बहुत ज़रूरी है वाटर के साथ साथ, ताकि हमारा सारे जो जो फंक्शन है डाइजेस्टिव सिस्टम वो अच्छे तरीके से परफॉर्म हो सके, हमारी बॉडी को जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो हमें मिल सके। अब हम आते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम की तरफ और देखते हैं इसमें कौन कौन से ऑर्गन्स हैं और इसका सिस्टम किस तरीके से हम हमारी बॉडी में परफॉर्म होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम के ऑर्गन्स में हमारे पास है यहाँ पर इसोफेगस है, स्टमक है, लीवर है, pancreas, small intestine, large intestine, rectum and anus. अगर आप अपनी बुक को खोलें और पेज नंबर थ्री देखें तो इसमें एक कंप्लीट डायग्राम बनी हुई है।
सबसे पहले जो है वो इसमें आ, सबसे पहले हमें ये समझना है कि डाइजेशन प्रोसेस में होता क्या है। डाइजेशन प्रोसेस में जो हम लोग खाना खाते हैं उसके बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं। वो मॉलिक्यूल्स जैसे अभी मैंने पीछे फूड ग्रुप के बारे में बताया, कार्बोहाइड्रेट हैं, फैट्स हैं, प्रोटीन्स हैं, इन मॉलिक्यूल्स की ब्रेक डाउन होती है और ये मॉलिक्यूल्स बड़े मॉलिक्यूल्स से छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स के थ्रू। ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स डिफरेंट ऑर्गन से निकलते हैं और फिर इनको स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर देते हैं। सो बेसिकली डाइजेस्टिव प्रोसेस में क्या होता है कि आप जो भी खाना खाएंगे वो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में चेंज हो जाएगा। इस प्रोसेस को कहा जाता है डाइजेस्टिव सिस्टम। अब हम आगे देखते हैं कि इसमें कौन कौन से ऑर्गन्स हैं। अच्छा, सबसे पहले देखिए माउथ है, ठीक है, इस जगह पे, यहाँ पर माउथ में हमारे पास क्या है, ये ओरल कैविटी है। इसके अंदर सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं, जो आपका थूक होता है ना, ये ये अल्लाह ताला ने हमारे मुंह में रखा हुआ है, इसकी बहुत फ़ायदे हैं। आपका ये फ़र्स्ट स्टेप है, इसके सलाइवरी ग्लैंड्स के अंदर से एंजाइम्स निकलते हैं और वो क्या करते हैं, सलाइवरी एंजाइम्स होते हैं, वो फूड को च्यूइंग में हेल्प करते हैं, फूड को सॉफ्ट बनाते हैं ताकि वो फिर गुज़रे यहाँ इस ट्यूब से। इस ट्यूब को कहा जाता है ईसोफेगस। यहाँ से फूड ट्रेवल करता हुआ हमारे स्टमक के अंदर आ जाता है। ये पूरा पार्ट हमारा स्टमक है, ठीक है, ये ये वाला पूरा पार्ट स्टमक है, ठीक है। इसके साथ यहाँ पर ये देखिए आपको गैल ब्लैडर नज़र आ रहा है, ये लीवर है, ठीक है। This is large intestine. एक देखें आपको ये बिल्कुल आउटर कॉर्नर पर एक बड़ी सी ट्यूब नज़र आ रही है ना, जिसका डायामीटर ज़्यादा है, ये लार्ज इंटेस्टाइन है। और इसके अंदर देखें ये इसका डायामीटर थोड़ा सा कम है, तो ये क्या है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन है। अब हम आगे पढ़ते हैं कि इनका क्या फंक्शन है। अच्छा, सबसे पहले फूड कहाँ पर आएगा, माउथ में हम लोग इंटेक करते हैं, यहाँ पर इस जगह पर, ठीक है। फूड हम लोगों ने लिया, जैसे ही हम फूड खाते हैं उसके बाद यहाँ पर मैकेनिकल डाइजेशन शुरू हो जाती है। यहाँ पर क्या मौजूद होते हैं, सलाइवरी ग्लैंड्स, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड्स फूड के साथ मिक्स हो जाता है और उसको सॉफ्ट कर देता है। फिर उसके बाद फूड ट्रांसफ़र होता है ईसोफेगस में। ईसोफेगस फूड को ट्रांसफ़र करने में मदद देता है किस जगह पर, यहाँ पर स्टमक में। स्टमक के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड और दूसरे एंजाइम्स मौजूद होते हैं। वो क्या करेंगे, फूड की ब्रेक डाउन करेंगे, उनको और छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर देंगे। उसके बाद फूड आता है यहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन में।
इसके अलावा लीवर के अंदर एक एंजाइम मौजूद होता है पेंक्रियास, वो भी फूड के ऊपर अप्लाई होगा और इसके बाद गैल ब्लैडर से भी बाइल जूस निकलता है। अब वो इनके क्या फंक्शन है पेंक्रियाटिक जूस का और गैल ब्लैडर का, ये अभी मैं आपको आगे बताती हूँ। अच्छा, इससे पहले स्मॉल इंटेस्टाइन से पहले हम देखते हैं। अच्छा, सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले क्या होगा कि हमारा जो फर्स्ट इसका प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा क्विक होगा, बहुत फास्टली होता है। उसमें क्या करते हैं, हम फूड को च्यू करते हैं स्मॉल पीसेस में। पहले हम अपने दांतों के थ्रू फूड को कट करते हैं, उसके बाद फूड च्यू होता है स्वेलिंग से पहले। स्वेलिंग का मतलब है कि हम यहाँ पे गले से गुज़र कर ये जो आपका इसोफेगस है इससे स्टमक में जाता है ना फूड, इसको स्वेलोइंग कहते हैं। ये स्वेलो करने से पहले फूड की च्यूइंग होती है। च्यूइंग किस तरीके से होती है? हमारे मुंह के अंदर ही जो थूक होता है, सलाइवरी ग्लैंड, उसके अंदर से एंजाइम निकलता है, उसको कहा जाता है अमाइलेस। फूड उस अमाइलेस के साथ मिक्स हो जाता है और जो हम जैसे अगर हम कार्बोहाइड्रेट ले रहे हैं तो कार्बोहाइड्रेट में क्या हो जाएगा, स्टार्च होंगे, बड़े मॉलिक्यूल्स होंगे, वो छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे, उनको कहा जाएगा शुगर या माल्टोस। वो सॉल्युबल शुगर होते हैं माल्टोस, जो कि हम आराम से ब्लड में सॉल्युबल हो सक हो जो एब्जॉर्प्शन होने के बाद हमारी बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। इसके बाद यही जो हम लोग फूड ये च्यू हो जाता है इस इसोफेगस के थ्रू एक मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन होगी, मींस के जैसे मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और उसके बाद रिलैक्स करते हैं, इसी तरीके से इसोफेगस में भी मसल्स होते हैं। उन मसल्स कॉन्ट्रैक्शंस के ज़रिए वो हम कहाँ पर चला जाएगा, स्टमक में। ये देखें पिंक कलर का आपको ऑर्गन नज़र आ रहा है, ये स्टमक है। अच्छा, स्टमक कितना फूड रख सकता है? 1.5 लीटर्स ऑफ फूड रख सकता है। इसके साथ अगर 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 इससे ज़्यादा फूड आ गया तो फिर बहुत से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं, जो कि हम आगे पढ़ेंगे कौन कौन सी डिजीज़ हो जाती हैं उसकी वजह से।
स्टमक के अंदर एक जूस होता है जिसको कहा जाता है गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक जूस कौन बनाता है? स्टमक की वॉल्स बनाती हैं। गैस्ट्रिक जूस के अंदर एक एसिड होता है जिसको कहा जाता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। वो क्या करता है? अगर हम लोगों ने खाना खाया है, उस फूड के अंदर कोई बैक्टीरिया है तो वो उसको किल कर देगा। इस गैस्ट्रिक जूस के अंदर कुछ एंजाइम्स होते हैं। वो एंजाइम्स क्या करते हैं? वो फूड के अंदर जो जो हमने प्रोटीन लिया हुआ है, अगर हमने गोश्त खाया हुआ है, अगर हमारे फूड में प्रोटीन है तो वो उसको छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर देता है। जो इन प्रोटीन को के कुछ के ऊपर जो रिएक्शन करते हैं एंजाइम्स, उनको कहा जाता है प्रोटीएजेस। इसके बाद फूड चला जाता है। ये आपको ये देखें, ये कॉइल्ड लाइक स्ट्रक्चर्स नज़र आ रहे हैं छोटे, जिसका इस जो ये ट्यूब जिसका डायमीटर कम है इसको कहा जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन। इस स्मॉल इंटेस्टाइन में अब फूड आ जाएगा और ये तकरीबन स्मॉल इंटेस्टाइन सेवन मीटर्स तक लॉन्ग होती है और इसका डायमीटर थ्री सेंटीमीटर तक होता है। फूड अब जब स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा तो इसके अंदर बाइल आ जाएगा। बाइल जूस कहाँ से आता है? ये देखें, ये येलो कलर का आपको स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, गैल ब्लडर, इसके अंदर बाइल होता है। अच्छा, इस बाइल जो है, जब ये बाइल जूस यहाँ से निकलेगा तो ये कहाँ आ जाएगा? इधर स्मॉल इंटेस्टाइन में। इस बाइल जूस का फंक्शन क्या है कि जो हम फ़ैट लेते हैं, जैसे कि जो भी जैसे बटर वगैरह है, ऑयली चीज़ें हैं, उनके अंदर फ़ैट मौजूद होता है, तो वो उनको ब्रेक कर देता है, उनके बड़े मॉलिक्यूल्स को छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर देता है। स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल्स होती हैं, वो इस तरह वो क्या करती हैं, वो डाइजेस्ट करती हैं प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स को, और वो वहाँ से कुछ कैपिलरीज होती हैं, ब्लड कैपिलरीज निकलती हैं, जिसके थ्रू स्मॉल इंटेस्टाइन अपना फंक्शन परफॉर्म करेगी और ये डाइजेस्टेड फूड को ब्लड कैपिलरीज के थ्रू हमारे ब्लड में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि इन ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन किस तरीके से फूड को जो हमारा एब्जॉर्ब हो चुका है, अब छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो चुका है, तो वो हम देखेंगे कि वो किस तरीके से ब्लड में उसको ट्रांसफ़र करती है, किस स्ट्रक्चर के थ्रू ये ट्रांसफ़र करती है। ये देखें, स्मॉल इंटेस्टाइन का स्ट्रक्चर है, इसके अंदर आपको ये नज़र आ रहे होंगे ये वाले स्ट्रक्चर्स, विलाय, इनको हम कहते हैं विलाय।
स्मॉल इंटेस्टाइन की ये वॉल है, ठीक है, ये बाहर की इसकी वॉल है। इसका ये देखें आपको, इसका छोटा सा पार्ट है, इसको माइक्रोस्कोप के आ, के साथ व्यू व्यू करके इसको ये दिखाया गया है। इसमें ये देखें, ये कॉइल लाइक स्ट्रक्चर्स हैं इसकी वॉल पे, इसको कहा जाता है विलाई। ये मिलियंस ऑफ स्ट्रक्चर्स होते हैं, मिलियन तक की इसकी तादाद होती है। ये क्या करेंगे, फूड को एब्जॉर्ब करेंगे और इसको और सरफेस एरिया प्रोवाइड कर दें, इसको और जगह देते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फूड इसमें एब्जॉर्ब हो सके। इसी के अंदर ब्लड कैपिल, अगर हम इसी विलाई के स्ट्रक्चर को, ये जो कॉइल्ड है इसको और देखें, लाइक ये है, ये एक विलाई है, इसके अंदर क्या नज़र आ रही है हमें, ये ब्लड कैपिलरीज नज़र आ रही हैं। अब क्या होगा, फूड जो एब्जॉर्ब होगा वो विलाई में जाएगा और विलाई के अंदर क्योंकि ब्लड कैपिलरीज़ हैं तो ब्लड कैपिलरीज़ में चला जाएगा फूड और फिर हमारी पूरी बॉडी में सर्कुलेटरी सिस्टम के थ्रू फूड ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ पर आकर ख़त्म हो जाता है। उसके बाद सर्कुलेटरी सिस्टम वर्क करेगा और पूरे हमारी बॉडी में ब्लड ट्रांसपोर्ट करेगा। तो आपको, आपने देखा कि फूड किस तरीके से डाइजेस्ट हुआ है, कहाँ से स्टार्ट हुआ है फूड का प्रोसेस, माउथ से, और ख़त्म कहाँ पर हुआ है, स्मॉल इंटेस्टाइन में। इस डाइजेस्टिव सिस्टम में और भी लार्ज इंटेस्टाइन का भी फंक्शन है जो हम आपको नेक्स्ट क्लासेस में और ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे। तो आज के इस हमने आ, क्या स्टडी किया है, सबसे पहले हमने ये स्टडी किया था कि फूड जो हम लोग लेते हैं उसकी टाइप्स, उसकी कितनी कैटेगरीज़ होती हैं, उसकी पांच कैटेगरीज़ होती हैं जिसमें carbohydrate, proteins, fats, minerals, vitamins शामिल हैं। इसके और फिर क्या होता है कि इनके जो बड़े बड़े मॉलिक्यूल जो हम फूड लेते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट अगर हमने लिया है तो उसके बड़े मॉलिक्यूल्स जो हैं वो छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। किसके थ्रू कन्वर्ट हो जाएंगे? स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक जूस होता है और उसके अंदर एंजाइम्स होते हैं, वो प्रोटीन को भी कन्वर्ट कर देते हैं छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में। और फैट किसके थ्रू कन्वर्ट होता है? इंटेस्टाइन में, आ, हमारा इंटेस्टाइन में जो एंजाइम होता है, बाइल जूस आता है लीवर से, liver produce, gall bladder produce करता है, तो वो आ, जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में आकर डाइजेस्ट करेगा फूड को। Digestion is the breakdown of large molecules into the food into smaller molecules which can be absorbed into the blood. Digestion क्या है? बड़े बड़े फूड के मॉलिक्यूल्स छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे ताकि वो ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो सके। और डाइजेशन का प्रोसेस किसके थ्रू स्पीड अप होता है, किसके थ्रू होता है? एंजाइम्स के थ्रू होता है। माउथ में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है? सलाइवा। सलाइवरी ग्लैंड के अंदर सलाइवा होता है, वो क्या करता है? स्टार्च, स्टार्च किस में मौजूद होती है? कार्बोहाइड्रेट में, उसको कन्वर्ट कर देता है शुगर में।
स्टमक के अंदर प्रोटीन किस तरीके से डाइजेस्ट होते हैं? हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एक एंजाइम के थ्रू प्रोटीन डाइजेस्ट होते हैं, पेप्सिन जो कि हमने पढ़ा है पीछे। और इंटेस्टाइन में क्या हो जाएगा? प्रोटीन्स, स्टार्च और फैट्स ये सब डाइजेस्ट होकर स्मॉल और स्मॉल मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे और फिर क्या होगा, ये ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएंगे। I hope आपको आज का lecture बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अब आपको अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वो आप अपने पास नोट डाउन कर लें और जो भी लाइव, जब लाइव सेशन होगा आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा, उसमें आप हमसे पूछ सकते हैं। Stay home, stay safe and keep learning. Thank you. अल्लाह हाफिज़।